एक्स्ट्रा डोस केबल के सहारे गंगा नदी पर बन रहे कच्ची दर्गा विद्धिवपुर शिक्स लेन ग्रीन फिल्ड पुल का फाउंडेशन तयार हो गया है फिलर तयार होने से सुपर स्ट्रक्चर यानि गार्डर लॉंचिंग का काम टेजी से हो सकेगा खास कर रागोपुर के साइट में बीश-विश में गार्डर लॉंचिंग का काम हो रहा है इसके साथ ही पुल के दोनों साइट एप्रोच रोड बनाने का भी काम तेजी से शुरू हो गया यह पुल देश का सबसे लंबा केबल डोज पुल होगा इसकी लंबाई 22 किलोमेटर से भी जादा होगी इसमें पुल की लंबाई लगभग पौने 10 किलोमेटर के आसपास होगी जबकि एप्रोच रोड की लंबाई 13 किलोमेटर के आसपास है इस पुल के तयार होने से दक्षिन बिहार और पडोसी राज जारखंट की तरफ से आने वाली गाडियों को बिना पटना शहर में प्रवेश किये ही उत्तर बिहार जाने में आसानी होगी इससे शहर में वाहनों और भारी वाहनों का दवाव कम होगा पटना की तरफ से कच्ची दरगा से बक्तियारपूर NS30 हाइवे का एप्रोच रोड बन रहा है एप्रोच रोड के निर्माण में तेजी आई है पत्विकास में भाग के सूत्रों के अनुसार जमीन अधिक्रहन का काम भी एप्रोच रोड के लिए तेजी से किया जा रहा है गंगा पर सिक्स लेन एक्सरा डोज केबल पुल के निर्माण से रागोपूर दियारा की सुरत बदलने वादी है सूत्र बताते हैं कि पहले की अपेक्षा काम में तेजी आई है